वंदे मातरम। मैं विजय ठाकरे आपका स्वागत करता हूं यहां पे एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे रिजल्ट ओरिएंटेड वर्क होता है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है federalism. तो क्या भारत जो है बस ऐसे ही चल रहा है, इंडिपेंडेंस के बाद बस हमारा काम चल रहा है? ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। तो हमें पता है कि इंडिया जो है वो कॉम्बिनेशन है यहां पे फाइव मेन वर्ड्स का, जिसमें हम लोग फाइव वर्ड्स को कैसे डिफाइन करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सोवेरन। सोवेरन का मतलब होता है हम लोग यहां पे जो रूल्स बनाने वाले हैं उसमें बाहर के किसी का भी कोई भी इंटरफियरेंस नहीं रहेगा। जैसा कि हमें पता है कि कॉलोनियल रूल यहां पे आया, उनने अपने पूरे के पूरे सिस्टम को यहां पे ऑप्ट करवाया जबरदस्ती, फोर्सफुली, ठीक है। दूसरा अगर हम लोग बात करते हैं, हमारी कंट्री एक सेक्युलर कंट्री है, मतलब हम लोग सारे धर्मों को एक जैसा मानते हैं। तीसरा हम लोग बात करते हैं यहां पे सोशलिस्ट की, हम लोग यहां पे एक आइडियोलॉजी लेके चलते हैं। We are proud to be an Indian. हम सभी लोग जो है भारत के देशवासी है और हम लोग प्राउड करते हैं कि हम लोग इंडियन है। तो हमारी सोसाइटी जो है वो एक कॉमन आइडियोलॉजी के थ्रू चलती है। फोर्थ पॉइंट पे हम लोग आते हैं तो इंडिया जो है एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, जहां पे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन की पहले लाइन से ही समझते हैं we the people of India. सारी पावर जो है वो किसके हाथ में है दोस्तों? यहां पे लोगों के हाथ में है। लास्ट हम लोग एक वर्ड को डिफाइन करते हैं रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब हुआ कि यहां पे जो भी लीडर होगा उसको यहां पे इलेक्ट करके ही लीडर बनाया जाएगा, वो भी यहां पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों फॉर्म ऑफ इलेक्शन यहां पे देखे जाते हैं। तो India is a combination of mainly five main words. First one is the sovereign, second one is the secular, third one is the socialist, fourth one is the democratic and fifth one is the republic. तो इससे हमारे आज पावर का जो डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है सरकार में, उसको हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं federalism. मैं विजय ठाकरे आपका स्वागत करता हूं definitesuccess pathshala पे, जहां पे सिर्फ एक ही काम होगा, रिजल्ट ओरिएंटेड वर्क। बस आपका और मेरा साथ रहे तो बस हो जाएगा हमारा इस साल का रिजल्ट जो है आर पार, जिसको हम लोग कहते हैं अस्सी में से अस्सी। चलिए तो शुरुआत करते हैं दोस्तों यहां पे federalism क्या है, क्यों है, किस तरीके से federalism हमारे यहां काम कर रहा है, क्यों federalism की आवश्यकता है, क्या हमें जरूरत है। तो ध्यान से समझिएगा, अगर मान लेते हैं पूरी पावर्स किसी एक पर्सन के हाथ में चले जाए तो ये हमारे यहां फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऑलरेडी चल रही थी, बट सक्सेसफुल ना होने के कारण इस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हटाया गया। आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं मोनोक्रेसी की बात कर रहा हूं। हमारे यहां बहुत सारे राजा रहे, बहुत सारे एम्पायर्स रहे, बट फाइनली क्या हुआ कि इन सबको हटाया गया और हमारे यहां लाई गई डेमोक्रेसी। तो डेमोक्रेसी में होता क्या है कि भाई पावर्स अगर बांट दी जाए, जिसको हम लोग बोलते हैं डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, तो यहां पे पावर किसके हाथ में चले जाएगी? लोगों के हाथ में चले जाएगी। और लोग सबसे ज्यादा जरूरी है।
लोकतंत्र का सबसे बड़ा एग्जाम्पल आज इंडिया है दोस्तों। चलिए तो शुरुआत करते हैं हम लोग federalism की। हम लोग को ये तो समझ में आ गया कि यहां सर हम लोग पावर के डिस्ट्रीब्यूशन की बात करने वाले हैं। चलिए समझते हैं federalism and its feature. Federalism क्या है पहले हम लोग ये समझते हैं। Federalism is a democratic form of government. चलिए federalism अपने आप में क्या है, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। सर ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है यहां पे हमें ये समझा दीजिए। चलिए अब ये समझिएगा, यहां पे डेमोन का मतलब होता है, ऑक्रेसी का मतलब होता है गवर्नमेंट, और डेमोन का मतलब होता है यहां पे पीपल। यहां पे जब लोग सरकार चलाने लग जाए, लोग तय करना शुरू कर दे कि सरकार कैसी होगी, हमारे लीडर्स कौन होंगे, सब कुछ पावर जो है किसके हाथ में चले जाए, लोगों के हाथ में चले जाए, इसको बोलते हैं हम लोग यहां पे democratic form of government. I repeat, democratic form of government वो गवर्नमेंट होती है जिसमें पावर जो है किसके हाथ में आ जाए भाई, लोगों के हाथ में आ जाए। ठीक है भाई, चलिए तो federalism अपने आप में क्या है, एक डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें in which the power to govern the country is shared or divided. अब आपको जो कंट्री चलानी है उसको आप क्या करने वाले हैं, एक तो शेयर करने वाले हैं, दूसरा क्या करने वाले हैं, डिवाइड करने वाले हैं। किसमें शेयर और किसमें डिवाइड करने वाले हैं, between the central and the state government. तो आप किसने भागों में इसको बांटते हैं सर, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में बांटते हैं। चलिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट हुई जो ओवरऑल कंट्री को पूरा का पूरा क्या करती है भाई, संभालने का काम करती है, उसको हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट बोलते हैं, या तो हम लोग इसको यहां पे बोलते हैं यूनियन गवर्नमेंट। चलिए अब इसके अंडर में जो छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंट्स आते हैं इसको हम लोग बोलते हैं यहां पे स्टेट गवर्नमेंट। चलिए अब यहां पे ये समझ में आ गया सर कि यहां पे टू टीयर गवर्नमेंट की बात हो रही है, बट इंडिया में तो सर यहां पे थ्री टीयर गवर्नमेंट चलती है, बिल्कुल थ्री टीयर गवर्नमेंट चलती है। तो थर्ड टीयर क्या है सर यहां पे, तो थर्ड टीयर को हम लोग बोलते हैं यहां पे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। ठीक है भाई, तो थर्ड टीयर जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है इसको फर्दर डिवाइड करते हैं हम लोग अर्बन एरियाज में, इसको कहा जाता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, और जो रूरल एरियाज है वहां पे इसको कहा जाता है भाई पंचायत। क्या कहा जाता है दोस्तों, पंचायत। तो यहां पे ये समझ में आ गया सर कि federalism का सीधा सीधा मतलब ये होता है कि ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहां पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा गवर्नमेंट के बीच में, जहां पे मेन प्रायोरिटी दी जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट को, और उसी की सब्सिडरी जो बॉडी है जिसको हम लोग बोल रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट, यहां पे इन दोनों के बीच में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन ही कहीं ना कहीं federalism कहलाता है। तो मैं इजी लैंग्वेज में बोलूं तो federalism is a distribution of power between the central government and the state government. ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर दोस्तों, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग यहां पे। चलिए आगे बोलता है largely both these levels of government work independently, मतलब कि यहां पे ये एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट तो हो सकते हैं, बट यहां पे एक दूसरे के कामों में इंटरफियर नहीं कर सकते। यहां तक के कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया दोस्तों। तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों अपने लेवल पे काम करेंगे, एक दूसरे के काम में इंटरफियर नहीं करेंगे। तीसरी सबसे बड़ी बात, अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है क्रिएट तो यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके हाथ में सुप्रीम पावर चले जाएगी। अब इस तरीके से हम लोग बात करें, ये जो फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है कहां कहां चल रही है सर? तो इंडिया में चल रही है, यूएसए में चल रही है, ऑस्ट्रेलिया में, स्विट्जरलैंड में, ये सारी कंट्रीज में आज क्या चल रही है भाई? डिवीजन ऑफ पावर वाली गवर्नमेंट चलती है, जिसको हम लोग बोलते हैं federal form of government. In contrast to federalism, there also exists a unitary form of government. अगर हम लोग बात करें यहां पे तो ऐसा भी होता है कभी-कभी जहां पे डिवीजन ऑफ पावर ना करके सारी पावर किसी एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में दे दी जाती है, उसको कहते हैं हम लोग यहां पे यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो यहां पे दो पावर हो गई, यहां पे पहली हो गई यूनिटरी, दूसरी हो गई यहां पे फेडरल। ठीक है भाई, तो यहां पे दो लोगों के हाथ में पावर होगी, यहां पे एक ही पर्सन के पास पावर होगी जो कि सारे काम कर रहा होगा। मतलब कि सीधा सीधा हम लोग बोल दें यहां पे सर कि यहां पे तो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही काम करेगी, बट यहां पे जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों काम करेगी। अगर जरूरत पड़ेगी तो थ्री, थ्री टीयर जो है गवर्नमेंट वो भी यहां पे काम कर सकती है। आगे बढ़ते हैं। In the unitary form of government all powers are concentrated only in hands of central government. चलिए ये वाली बात याद रहेगी कि यूनिटरी फॉर्म मतलब यूनिक मतलब सिंगल, तो जहां पे पावर किसी एक गवर्नमेंट के हाथ में आ जाए उसको बोलते हैं हम लोग यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। चलिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट में एग्जिस्ट। अब जब जरूरत पड़ेगी तो इसका बाइफर्केशन हो सकता है, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोविंशियल या तो हम लोग बोलते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। ठीक है भाई, चलिए मतलब पावर का डिस्ट्रीब्यूशन कहीं ना कहीं आगे चल के किया जा सकता है, but they are bound to work according to the guidelines provided by the central government. अगर ये डिस्ट्रीब्यूशन हो भी गया तो भी इनको सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर ही आपको काम करना जरूरी है। मतलब आप अपनी पावर्स का इस्तेमाल अपने मन से नहीं कर सकते। कहने का मतलब यहां है कि आपको फ्रीडम नहीं दिया गया है कि किसी भी चीज में आप इंडिपेंडेंटली जो है वो डिसीजन ले पाए। तो यहां पे समझ में आ गया सर कि जो हम लोगों ने गवर्नमेंट को दो पार्ट्स में बांटा वो है unitary government and federal government. Unitary government में सारा पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होता है। अगर लगता है तो यहां पे कुछ काम प्रोविंशियल और लेजिस्लेटिव, सॉरी यहां पे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को दिया जा सकता है, बट ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में ही हमेशा काम करेंगे। बट यहां पे जो पावर है ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूटेड है सेंट्रल गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट में। अगर और फर्दर डिवाइड करना होगा तो हम लोग यहां पे थ्री टीयर ऑफ गवर्नमेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में भी यहाँ पे पावर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। अब यहाँ पे यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें तो ग्रेट ब्रिटेन, श्रीलंका और नॉर्थ कोरिया जो है यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एग्जांपल्स है। फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एग्जांपल हो गया इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और Switzerland. Unitary form of government का हो गया example Great Britain, Sri Lanka and North Korea. तो क्या यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझ में आ गया दोस्तों? सर ये याद कैसे करेंगे? तो याद करने का सबसे अच्छा ये तरीका है कि भाई federalism का मतलब ही होता है division of power. Division of power में दो फॉर्म की गवर्नमेंट बनाई आपने। सबसे पहले बनाई सर आपने यूनिटरी और दूसरी आपने कौन सी बनाई सर? फेडरल। ठीक है, यूनिटरी में क्या करा, सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में दे दी। ठीक है सर, ये तो हमें याद हो गया। चलिए इसके एग्जांपल हो गया है क्या सर? एग्जांपल हो गया ग्रेट ब्रिटेन हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया, ठीक है, और यहां पे हम लोग श्रीलंका को ले लेते हैं। यहां पे पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है, जिसमें एग्जांपल हम लोगों ने ले लिया सर यहां पे हमारा देश भारत, इंडिया, यूएसए, स्विट्जरलैंड। ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल हो गए हमारे काय के सर, तो ये सारे एग्जाम्पल हो गए हमारे डिवीजन ऑफ पावर के। तो यहाँ पे federalism फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या बहुत अच्छे से आसानी से समझ में आ गया दोस्तों। क्या हम लोग आगे बढ़ सकते हैं? तो ये डिवीजन ऑफ पावर अगर हम लोग देखें तो इसको बोलते हैं हम लोग डिसेंट्रलाइजेशन होना, और यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का मतलब हो गया सेंट्रलाइजेशन होगा, मतलब पावर किसी एक के हाथ में आ जाना सेंट्रलाइजेशन कहलाएगा, और डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाना कहलाएगा यहाँ पे decentralisation. So it is a introduction of the federalism. क्या है federalism, यहां हम लोगों ने अभी बात करी। अब हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या क्वालिटीज होती है federalism में, क्यों इसी को हम लोग फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कह रहे हैं, क्या-क्या इसकी खासियत है। चलिए शुरुआत करते हैं मेन फीचर्स ऑफ federalism से। Some main features of federalism form of government are, number one, there are two और थ्री लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट. यहां पे दो टीयर या तीन टीयर की भी गवर्नमेंट हो सकती है। ठीक है सर, अब आपने यहां पे तीन टीयर की गवर्नमेंट तो बता दी, चलिए हम लोग समझते हैं। तो जो थ्री टीयर ऑफ गवर्नमेंट है उसमें आपने सबसे पहले कहा सर सेंट्रल गवर्नमेंट, बिल्कुल मैंने कहा सेंट्रल गवर्नमेंट। चलिए सेंट्रल गवर्नमेंट को मैं और क्या नाम से जानता हूं सर, तो इसको हम लोग बोलते हैं यूनियन गवर्नमेंट। ठीक है, इंडिया में यूनियन गवर्नमेंट को संभालने की पूरी जिम्मेदारी किसकी होती है? प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया की। और कौन होते हैं सर इनके साथ? तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं। ठीक है सर, अब यहाँ पे ये जो भी लोग आते हैं वो इलेक्शन के थ्रू आते हैं, बिल्कुल सही बात है। बट ये इलेक्शन क्या है सर? तो ये डायरेक्ट इलेक्शन है, बिल्कुल हाँ बिल्कुल सही है। ठीक है, अब ये डायरेक्ट इलेक्शन कहाँ होते हैं सर? तो ये होता है लोकसभा में।
अभी लोकसभा में मुझे बताइए सर कि नंबर ऑफ सीट्स कितनी है? तो अगर हम लोग टोटल सीट्स की बात करें लोकसभा में तो वो आज टोटल सीट जो है बेटा वो है 552। ठीक है, अगर हम लोग आज करंटली सीट्स की बात करते हैं तो करंटली जो सीट्स है वो आज हमारे पास है 545। सर 545 में से कुछ माइनस करना है क्या? हाँ सर बिल्कुल माइनस करना है, माइनस कर देता हूं मैं यहां से दो सीट। ठीक है, अब ये जो दो सीट है वो किसके हाथ में चले जाएगी सर? तो ये एंग्लो इंडियन के हाथ में चले जाएगी। अब हमारे पास कितनी सीट्स बची सर? 543। तो अभी जो इलेक्शन होगा वो कितनी नंबर ऑफ सीट्स पे होगा सर? 543 सीट्स, 43 सीट्स पे होगा। अब यहां पे देखा जाए तो यहां पे कंट्री में कितनी सीट्स हैं? 543 सीट्स, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट्स। ठीक है, तो इतनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आज इंडिया में इलेक्शन होने वाला है। सर ये कब तक की इतनी ही सीट रहेगी? तो सर ये यहां पे 2026 तक के इतनी ही सीट्स रहेगी। इसको हम लोग बोलते हैं डीलिमिटेशन कमीशन। चलिए भाई, तो यहां तक कि मेरी बात को याद रखिएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इस तरीके से यहां पे काम करती है। तो सर ये जो प्राइम मिनिस्टर है इसके पास कुछ और भी पावर रहती है क्या? हाँ, प्राइम मिनिस्टर के पास एक और पावर हम लोग जोड़ देते हैं सर। यहां पे प्राइम मिनिस्टर जो होता है एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, किसका होता है सर? तो आज जो हमारी नीति आयोग है इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन जो है हमारे prime minister mister Narendra Modi ji है। ठीक है, अब ये नीति आयोग क्या है सर? तो ये पहले हुआ करता था सर यहां पे प्लानिंग कमीशन, बट आज इसका नाम क्या रख दिया गया है? नीति आयोग। ठीक है, कब से बन गया सर? तो ये 2015 के बाद से ये बन गया है NITI Aayog, national institution for transforming India. तो इस तरीके से हमें सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है, यूनियन गवर्नमेंट क्या है, ये पूरी जो सीन है वो पूरे हमें क्या हो जाते हैं, क्लियर हो जाते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं सर यहां पे स्टेट गवर्नमेंट की। चलिए स्टेट गवर्नमेंट की भी बात कर लेते हैं भाई। तो नंबर टू जो आपने स्टेट गवर्नमेंट बताया, इस स्टेट गवर्नमेंट में डायरेक्ट इलेक्शन होगा। ठीक है भाई, डायरेक्ट इलेक्शन से जो पर्सन आएगा वो एमएलए होंगे, जो कि क्या बन सकते हैं, चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं। ठीक बात है। अगर मैं बात करूं यहां पे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में 230 सीट्स के लिए इलेक्शन हुआ यहां पे। ठीक है भाई, अब याद रखना आपको कि यहां पे यूनिकैमरल और बाइकैमरल दोनों फॉर्म की गवर्नमेंट होती है। जहां यूनिकैमरल होगा वहां होगा लेजिस्लेटिव असेंबली, जहां पे बाइकैमरल होगा वहां पे होगा लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल। सर यहां पे ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली वाले लोग हैं उनको क्या कहा जाएगा इलेक्ट होने के बाद? तो इनको कहा जाएगा दोस्तों यहां पे, ठीक है, और इनको यहां कहा जाएगा MLC, member of legislative assembly और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। अगर हम लोग हिंदी में बोले तो इसको बोलते हैं विधानसभा और इसको हम लोग यहां पे बोलते हैं विधान परिषद। क्या बोलते हैं दोस्तों यहां पे? विधान परिषद। सब ये किस पे होता है, तो किसके बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूशन होता है? तो ये डिस्ट्रीब्यूशन होता है पॉपुलेशन के बेसिस पे। ये एग्जाम में याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो हमें समझ में आया कि स्टेट गवर्नमेंट में डायरेक्ट इलेक्शन होगा, जिससे जो एमएलए है वो मेजॉरिटी जो पार्टी जीतेगी उसी में से कोई एक सीएम बन जाएगा। सीएम एमपी की अगर हम लोग बात करें तो 230 सीट्स पे अभी इलेक्शन हुए थे। यहां पे जो गवर्नमेंट का फॉर्म है वो यूनिकैमरल बाइकैमरल दोनों हो सकता है। यूनिकैमरल अगर होगा तो वहां पे सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, और अगर बाइकैमरल होगा तो वहां पे लेजिस्लेटिव असेंबली भी होगी और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होगी। इसमें इलेक्टेड मेंबर्स को क्या कहेंगे सर? तो यहां बोलेंगे इसको एमएलए, और यहां पे क्या बोलेंगे सर? यहां पे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद। चलिए ये डाटा जो है याद कर लीजिए, एग्जाम में आपको काम आने वाला है। तो अभी हम लोगों ने बात करी दोस्तों यहां पे किसकी? स्टेट गवर्नमेंट की। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं यहां पे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की। तो ये जो थर्ड पार्ट है हमारा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, इसको हम लोग समझने की कोशिश करें दोस्तों। तो हमें बताया सर आपने कि जो गवर्नमेंट है वो तीन भागों में तो बटी हुई है। सेंट्रल गवर्नमेंट बता दिया आपने, स्टेट गवर्नमेंट भी बता दिया, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट अच्छे से बता दीजिए जरा। बिल्कुल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट हम बता देते हैं आपको अच्छे से। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तो ये समझ में आ रहा है कि कंट्री में इतनी ज्यादा पॉपुलेशन हो चुकी है कि हमें एडमिनिस्टर करने के लिए थ्री टीयर ऑफ गवर्नमेंट की जरूरत पड़ रही है, तीन भागों में बांटना पड़ रहा है। चलिए तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को हम लोग दो पार्ट में बांटते हैं। यहाँ पे सबसे पहले में बांटते हैं हम लोग अर्बन। तो अर्बन एरियाज में जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होती है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। ठीक है भाई, चलिए, जिसको संभालने का काम करते हैं यहां पे मेयर। ठीक है भाई, नंबर टू, हम लोग यहां पे अगर बात करते हैं रूरल एरियाज की, तो रूरल एरियाज में होते हैं पंचायती राज। और इस पंचायती राज को संभालने का काम कौन करते हैं भाई? तो सरपंच करते हैं। कौन करते हैं दोस्तों यहाँ पे? सरपंच करते हैं। तो इस तरीके से हमें समझ में आया कि गवर्नमेंट को हम लोगों ने तीन भागों में बांट दिया। कौन कौन सी? सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और local self government. Local self government को फर्दर दो पार्ट्स में बांट दिया। अर्बन एरियाज में इसको म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कहेंगे और रूरल एरियाज में इसको क्या कहेंगे हम लोग यहाँ पे? पंचायत कहेंगे। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर टू पे मैं आता हूं। बोलता है ईच लेवल ऑफ गवर्नमेंट, हर लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है उनका एक काम रहेगा एडमिनिस्टर करने का। क्या काम रहेगा दोस्तों यहां पे? एडमिनिस्टर। एडमिनिस्ट्रेशन का सीधा सीधा मतलब होता है उस एरिया को संभालना, और उस एरिया को संभालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? तो बेसिकली वहां पे अच्छे रूल्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है, और इसको वहां पे रेगुलेट भी करवाना पड़ेगा, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओवर द सेम रीजन, मगर उनके जो टेरिटोरियल बाउंड्री होगी, टेरिटोरियल एरिया होगा, जुरिडिक्शन एरिया होगा, उसी में वो ये रूल्स को रेगुलेट कर सकते हैं, उसके बाहर ये नहीं कर सकते। चलिए, तो वो अपने जुरिडिक्शन एरिया में ही क्या कर सकते हैं? कंट्रोल कर सकते हैं। Jurisdiction in matters of administration, अब ध्यान से सुनिएगा, उसमें तीन बात आ जाती है। सबसे पहली जो बात है उसको बोलते हैं हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरी जो बात है उसको बोलते हैं हम लोग टैक्सेशन, और तीसरा जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं लेजिस्लेशन, ठीक है भाई। चलिए, अब एडमिनिस्ट्रेशन के लिए वो क्या करेंगे? बेसिकली यहां पे रूल्स बनाएंगे, अच्छे अच्छे रूल्स बनाएंगे जिससे लोग भी परेशान नहीं हो और वहां पे काम भी आसान हो जाए, ठीक है। मतलब कुल मिला के यहां पे डिसिप्लिन मेंटेन करने का काम ये एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी का रहेगा। चलिए, टैक्सेशन की अगर हम लोग बात करें तो टैक्स का सीधा मतलब होता है sir compulsory fees charge by the government is known as tax, ठीक है। और सबसे बड़ा गवर्नमेंट का रेवेन्यू का सोर्स भी क्या है दोस्तों यहाँ पे? टैक्स है। अब ये टैक्स को ये दो पार्ट में कलेक्ट कर सकते हैं सर यहाँ पे, या तो इसको डायरेक्ट टैक्स के फॉर्म में कलेक्ट कर सकते हैं या तो इनडायरेक्ट टैक्स के फॉर्म में कवर कर सकते हैं। चलिए, इनडायरेक्ट टैक्स के फॉर्म में जब इसको कवर करेंगे तो ये हमारे गुड्स एंड सर्विसेज पे लगने वाला टैक्स जो कॉमनली जाना जाता है बेटा जीएसटी के नाम से, वो हो गया। डायरेक्ट टैक्स के अगर फॉर्म में बात करें हम लोग तो इसको हम लोग यहां पर बोल सकते हैं इनकम टैक्स। बट सर ये बताइए इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स लगाने वाली अथॉरिटी का नाम क्या है? तो यहाँ पे डायरेक्ट टैक्स लगाने वाली अथॉरिटी का नाम है CBDT, central board of direct taxes, और यहाँ इनडायरेक्ट टैक्स लगाने वाली अथॉरिटी का नाम है यहाँ पे CBEC, central board of excise and customs, ठीक है। अब यहां पे बात करते हैं लेजिस्लेशन की, तो अब यहां पे रूल्स तो बना दिए, अब यहां पे रूल्स ऐसे बनाना है जो कि किसी को भी हर्ट ना करे। बट कोई क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहा है तो उसके लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्ट्रिक्ट रूल्स ही बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे ये चीज समझ में आई सर कि जुरिडिक्शन में आप तीन चीजों पे ध्यान देने वाले हैं। सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरा जो है वो टैक्सेशन और तीसरा जो है वो यहाँ पे लेजिस्लेशन पे आपको ध्यान देना होगा। आगे बढ़ते हैं। The government at each level derives its power from constitution. मगर ये जितनी भी पावर का इस्तेमाल कर रहे हैं ये सारी पावर जो है लिखी हुई है कहां पे, कॉन्स्टिट्यूशन में। कहां लिखी हुई है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ही इनको काम करना है, ये अपनी मनमानी नहीं कर सकते, अपने पावर का मिसयूज नहीं कर सकते। Thus, the central government cannot dilute the powers of the state government or local self government. इसका मतलब यह हो गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, इन तीनों का एक दूसरे के अंदर इंटरफियरेंस किसी भी काम में नहीं रहेगा। In case of any kind of dispute, the central government take all the charges. ठीक है भाई, तो ये तीन पॉइंट में हमें समझ में आ गया कि सर गवर्नमेंट को तीन भागों में डिवाइड करा जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। दूसरे पॉइंट में यह समझ में आया कि उनका एक जुरिडिक्शन एरिया होगा, जुरिडिक्शन एरिया में वो तीन काम कर सकते हैं, पहला एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरा टैक्सेशन और तीसरा लेजिस्लेशन। थर्ड पॉइंट में यह समझ में आया कि सर ये एक दूसरे के काम में इंटरफियर नहीं करेंगे। अब अगर मान लेते कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है मेन रोल प्ले करेगा। चलिए, तो यहां पे फीचर समझ में आ गए दोस्तों, यहां पे तीन फीचर्स हम लोगों ने यहां पे समझने की कोशिश करी। आगे बढ़ते हैं। The basic principle of the constitution and the rights given to the people cannot be changed by only one tier of the government. अगर ये चाहते हैं कुछ चेंज करना तो यहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, तो यहां पे अकेली एक गवर्नमेंट पावरफुल नहीं है, यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और तीसरी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तीनों को यहां पे चीजों को बताना पड़ेगा कि इसमें जो चेंजेस कर रहे हैं आप राइट्स में उसके कारण क्या है। ऐसे तो बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन में किसी भी तरीके का कोई भी चेंज नहीं कर सकता। It requires the consent of the government of both the level, मतलब यहां पे सेंट्रल और स्टेट लेवल का कंसेंट तो होना ही चाहिए, इसके बिना तो काम चल ही नहीं सकता। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। कोर्ट ऑफ द कंट्री। अब यहां पे हम लोग बात करें तो हमारे यहां जो हाईएस्ट कोर्ट है उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, यहां पे सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं। ठीक है सर, चलिए सुप्रीम कोर्ट कहां पे है इंडिया का, तो सर ये न्यू दिल्ली में है। ओके, अब कितने सुप्रीम कोर्ट है सर, तो एक ही सुप्रीम कोर्ट होगा। चलिए इसके नीचे क्या होंगे सर, तो इसके नीचे होंगे यहाँ पे high courts. Sir high courts कितने हैं अभी इंडिया में, 25 हाई कोर्ट है। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट को संभालने वाले को क्या बोलते हैं सर, यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बोलते हैं। अभी हमारे यहाँ कौन है, तो सी वाई चंद्रचूड़ जी है।
ठीक है भाई, तो अभी हमारे यहाँ चीफ जस्टिस कौन है भाई? सी वाई चंद्रचूड़ है। ओके, चलिए, जब भी कोई डिस्प्यूट होगा तो यहाँ पे कोर्ट क्या करेगी? इंटरफियर करेगी। Act as the referee between the central government and the state government. अब ये कब रेफरी की तरह काम करेगी? जब विवाद किसके बीच में हो जाएगा? ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में अगर किसी भी तरीके का डिस्प्यूट होता है तो वहाँ एक्टिव रोल जो है कौन प्ले करेगा सर? वहाँ पे कोर्ट प्ले करेगा। बट यहाँ पे कौन सा कोर्ट करेगा सर? तो कोर्ट करेगा यहाँ पे कौन सा भाई? सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। कौन करेगा? Supreme court of India. If any dispute arises between the two. आगे हम लोग बात करते हैं, both levels of government can collect taxes from the people according to the guidelines of the constitution of the country. अब ये बोल रहा है आप टैक्स तो कलेक्ट कर सकते हो, बट टैक्स कलेक्ट करने के लिए आपको बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूशन में रूल्स बनाए गए हैं उसी के तहत आप क्या कर सकते हो, टैक्स को कलेक्ट कर सकते हो। मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे अगर मान लेते हैं मैं यहाँ पे कोई बर्गर लेता हूँ, ठीक है, और बर्गर की कॉस्ट मान लेते हैं बेटा हंड्रेड रुपीज है, बट मैंने वहाँ पे पे कर दिया फॉर एग्जांपल 120 रुपीज। क्यों? क्योंकि मेरे पास जो बिल आया वो आया कितने का सर? 120 रुपीज का। तो ये सर जो ये 20 रुपीज है ये क्या है? ये प्लस ट्वेंटी रुपीज जो है ये टैक्स है। क्या है दोस्तों यहाँ पे? टैक्स। टैक्स क्यों लिया जाता है? तो गवर्नमेंट के स्मूथली रनिंग करने के लिए पैसा जो सिस्टम में आएगा वो कहाँ से आएगा? टैक्स से आएगा। अब ये इस टैक्स को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया सर, सीजीएसटी और एसजीएसटी। अब यहाँ पे जो सीजीएसटी एसजीएसटी है ये कितना कितना परसेंट है सर? तो ये 50-50 परसेंट है। तो मान लेते हैं कि ये जो ट्वेंटी रुपीज है, ट्वेंटी रुपीज के जो टेन रुपीज है वो जाएँगे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास और जो टेन रुपीज है वो जाएँगे स्टेट गवर्नमेंट के पास। तो कॉन्स्टिट्यूशन में कहा है कि जो भी मैक्सिमम टैक्सेस होंगे उनको क्या किया जाएगा, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। यहाँ तक के कॉन्सेप्ट क्लियर है क्या? तो टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा सर यहाँ पे? तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। काय का सर यहाँ पे? टैक्स का। ओके, आगे बढ़ते हैं। Federalism does not only safeguard the unity of the nation, federalism ना सिर्फ आपकी यूनिटी को बचाता है but also maintain the regional and the linguistic diversities of the people. तो आपके रीजनल जो भी एरियाज है उनको बचाने का काम और आपकी लैंग्वेज को बचाने का काम भी कौन करता है भैया? फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट करता है। तो इस तरीके से हम लोग देखें तो federalism के इतने सारे फीचर्स में हमें सारे फीचर्स को याद करना है और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम लोग को यहाँ पे बनाने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ फीचर के बाद बात करते हैं हम लोग कि और यहाँ पे federalism का क्या एक्टिव रोल होगा। It is to be noticed that both the level of government should agree to the rules of power sharing and trust each other. यहाँ पे दोनों गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा? एग्री करना पड़ेगा। बट यहाँ पे थोड़ा सा आप सोचे अगर, तो जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट जो बनी है वो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी के थ्रू बनी है भाई।
चलिए अब यहाँ पे मान लेते हैं जो मेजॉरिटी पार्टी है वो अभी 2014 के बाद बीजेपी है, तो अब यहाँ पे इसकी अपोजिशन पार्टी, अब इसको मैं बोल देता हूँ यहाँ पे दोस्तों रूलिंग पार्टी, तो दूसरी अपोजिशन पार्टी कौन सी हो गई सर? यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गई, ये अपोजिशन हो गई, जिसकी नंबर ऑफ सीट्स जो है वो किसमें है, यहाँ पे माइनॉरिटी में है, उसको हम लोग बोलेंगे यहाँ पे अपोजिशन पार्टी। तो ये बहुत सारी बातें रखते होंगे, बट यहाँ पे ये जो पार्टी है वो पास करे ना करे, इन सब के लिए हमारे लिए पार्लियामेंट बना हुआ है भाई। सारे मुद्दे सारी बातें हम कहाँ रखते हैं, फिर पार्लियामेंट में रखते हैं। ओके, तो करना क्या पड़ेगा यहाँ पे, पावर शेयरिंग तो करना ही है, दूसरा एक दूसरे पे ट्रस्ट करना जरूरी है। सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट पे ट्रस्ट करे और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो किस पे ट्रस्ट करेगी दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट पे ट्रस्ट करेगी। Power of central and state government differ from country to country. भाई ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रहेगा। कहीं हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में एक्सेस पावर होगी, कहीं पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में दोनों में ही इक्वल पावर होगी। When there are two ways in which a country may be become federal, ठीक है, अब दो तरीके हैं जिससे हम लोग कंट्री को फेडरल बोलते हैं। किस तरीके से? When independent states come together and form one country. अगर मान लेते हैं इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं और मिलके क्या करते हैं वो यहाँ पे एक कंट्री बनाते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, इंडिपेंडेंट स्टेट्स है यहाँ पे, मान लेते हैं यहाँ पे 28 स्टेट्स है और ये मिलके एक कंट्री बनाते हैं जिसका नाम है इंडिया। चलिए, तो ये कंडीशन नंबर वन हो गई भाई मेरी। स्टेट्स अलग-अलग हैं और मिलके क्या बना रहे हैं, एक कंट्री बना रहे हैं भाई। क्या नाम रख दिया उस कंट्री का हमने सर? इंडिया रख दिया। आगे क्या बोलता है, they retain their power to maintain their identity. वो अपनी पावर को अपने पास रखना चाह रहे हैं ताकि उनकी जो आइडेंटिटी है वो क्या रहे भैया, बनी रहे। ठीक है, this kind of federation is called coming together. तो ये सब मिल गए, एक साथ आ गए, इसको हम लोगों ने बोला कमिंग टुगेदर। क्या बोला दोस्तों यहां पे? Coming together. तो स्टेट्स मान लेते हैं, ऐसा बोलता हूं one plus one plus one plus one, ऐसे ऐसे स्टेट जुड़ते गए, टोटल मिला के कितना होगा सर? 28 स्टेट्स हो गए यहाँ पे, और 28 स्टेट्स का जो कॉम्बिनेशन है उसको एक कंट्री नाम दे दिया गया, क्या? इंडिया। तो एक साथ मिलके अलग-अलग जो स्टेट्स है वो एक कंट्री के अंदर जब काम करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे कमिंग टू, कमिंग टुगेदर। क्या बोलते हैं? कमिंग टुगेदर। ठीक है, for example USA, for example Australia. तो यहाँ पे हम लोगों ने दो कंट्री का एग्जाम्पल लिया, जिसको कि हम लोग यूएसए बोल रहे हैं, दूसरा क्या बोल रहे हैं हम यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बोल रहे हैं। The second way in which a country can become federal is when it decides to divide its power between the central and the state government. दूसरा तरीका यह हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में पावर्स का जो है वो क्या हो जाए, डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए।
ठीक है भाई, अब यह बोलता है कि यहां पे क्या करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के पावर को क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है। This may be termed as holding together. अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के ही पावर का क्या हो गया, यहां पे डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। इसके लिए हम लोग एग्जांपल लेते हैं कंट्री का, जिसको हम लोग बोलते हैं यहां पे इंडिया। दोनों ही जगह मैंने एग्जांपल लिया है, बट मैंने यहां पे जोड़ के बताया, जोड़ के बताया तो उसको मैंने बोला यहां पे कमिंग टुगेदर। और जहां पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, वहां पे मैंने एग्जाम्पल ले लिया किसका भाई, इंडिया का। और यहां मैंने बोला कि इसको बोलते हैं होल्डिंग टुगेदर, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है यहां पे स्टेट गवर्नमेंट को होल्ड करके चलेगी, साथ में लेके चलेगी, बट इनके पावर जो है वो क्या हो जाएंगे, यहां पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। ठीक है भाई, चलिए तो हमें यह समझ में आ गया सर कि फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में दो पार्ट हो सकते हैं। जो पहला पार्ट है उसको हम लोग बोल देंगे यहां पे कौन सा, तो हम लोग बोल देंगे सर यहां पे कमिंग टुगेदर। क्या बोलेंगे सर? और जो दूसरा है उसको हम लोग बोल देंगे यहां पे होल्डिंग टुगेदर। ठीक है, यहां पे एग्जांपल ले लिया सर हम लोगों ने यूएसए, और यहां पे एग्जांपल ले लिया सर यहां पे हम लोगों ने इंडिया। ठीक बात है, तो यहां पे क्या होगा सर, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा और यहां पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा। तो दो फॉर्म में हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहां पे federalism के फीचर में दो तरीके से यहां पे क्या हो सकता है भाई, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, जिसको हम लोग कमिंग टुगेदर भी बोल सकते हैं, और दूसरा क्या बोल सकते हैं, होल्डिंग टुगेदर भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, होल्डिंग टुगेदर। तो होल्डिंग टुगेदर में याद रखना है आपको कि यहां पे इंडिया का एग्जाम्पल याद रखना है, और कमिंग टुगेदर में किसका याद रखना है भैया, यूएसए का याद रखना है। ठीक है, इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे इंडिपेंडेंट स्टेट जो है वो अपनी तरीके से यहां पे काम कर सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए तो हमें दो तरीके से समझ में आ गया सर। आपने बताया कि जो फेडरल है स्ट्रक्चर, इसमें यहां पे दो फॉर्म होंगे, एक तो कमिंग टुगेदर और दूसरा क्या हो जाएगा सर यहां पे, दूसरा क्या हो जाएगा यहां पे, होल्डिंग टुगेदर। ठीक है भाई, यहां पे याद रखिएगा। अब हम लोग इसको डिफरेंस बिटवीन में पढ़ते हैं, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। यूनिटरी सिस्टम और फेडरल सिस्टम। मैंने कहा कि सारी पावर अगर एक के हाथ में चले जाए, इसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, इसको बोलते हैं हम लोग यूनिटरी सिस्टम, और जहां पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए उसको हम लोग बोलते हैं federal form. There is only one, one level of government और sub units are subordinate to the central government. यहां पे सारी गवर्नमेंट मिला के क्या होगी, एक गवर्नमेंट बनेगी। क्या मिलेगी, एक गवर्नमेंट मिलेगी। और यहां पे क्या होगा भैया, अलग अलग फॉर्म की गवर्नमेंट मिल जाएगी। तो क्या ये इंडिया में पॉसिबल है सर? हाँ, इंडिया में पॉसिबल है।
क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो थ्री टीयर ऑफ गवर्नमेंट है ना। चलिए number two, the central government can pass on order to provincial and the local government. अब यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर्स देगी, क्या देगी भाई? ऑर्डर्स देगी कि आपको ये फॉलो करना कंपलसरी है, ठीक है। बट यहाँ फेडरल सिस्टम में क्या होगा? The central government can not order the state government to do something. मतलब कि यहाँ पे कोई प्रोटोकॉल फॉलो करना जरूरी नहीं है। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है अपने अपने जुरिडिक्शन एरिया में अपने हिसाब से काम कर सकती है। बट यहाँ पे क्या होगा सर कि यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, यहाँ पे ऑर्डर कर सकती है। बट यहाँ पे हम लोग बात करें कि यहाँ पे रिक्वेस्टिंग फॉर्म हो सकता है भाई, क्या हो सकता है कि भैया ये वाली बात भी हमारी मान लो। चलिए, The central government is supreme and administrative division exercise only power that the central government has delegated to them. यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन जो है वो सारे पावर किसके हाथ में है? सिर्फ यूनिटरी सिस्टम के हाथ में, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में है। Their power may be broadened and narrowed by central government. वो चाहे तो यहाँ पे जो प्रोविंशियल और लोकल गवर्नमेंट के हाथ में पावर दिए गए उसको कम भी कर सकती है और खत्म करने की ताकत भी रखती है। बट फेडरल में ऐसा नहीं होगा। State government has power of its own for which it is not answerable. मतलब कि ये लाइबल नहीं है किसके लिए? आंसर करने के लिए। किसको भाई? तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को यहां आंसर करने के लिए लाइबल नहीं है, टू द सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इस तरीके से देखा जाए कि फेडरल सिस्टम जो है वो फार बेटर है किससे? यूनिटरी सिस्टम। बट ये कंट्री टू कंट्री वरी करता है, किस कंट्री में कैसे सिस्टम की आवश्यकता है उस हिसाब से यहां पे या तो यूनिटरी सिस्टम चलेगा या तो यहां पे फेडरल सिस्टम चलेगा। तो यहां पे डिफरेंस में हमारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो गए। अब हम लोग आते हैं भारत देश में। भारत देश में जो है फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट काम कर रही है, यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। India is a federal country, बिल्कुल सही बात है, इंडिया जो है फेडरल कंट्री है। क्यों? क्योंकि यहां पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। It has three tier of government. यहां पे क्या है, इसके थ्री टीयर बनाए गए हैं। सर कौन कौन से टीयर बनाए गए हैं आप बताइए हमें, तो हम बता देते हैं भाई। चलिए थ्री टीयर में सबसे पहले आ जाएगा यूनियन, दूसरा आ जाएगा स्टेट और तीसरा आ जाएगा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। चलिए भाई आगे क्या बोलता है, such as municipal corporation and the panchayat. But ये लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को दो पार्टों में हम लोग को बांटना है। अर्बन में इसको बोलेंगे हम लोग यहाँ पे क्या भाई, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है सर, और यहाँ पे रूरल एरिया में बोलेंगे इसको हम लोग पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। ओके चलिए डन। अब यहाँ पे बोलता है कि इन लॉज को इंप्लीमेंट करने के लिए यहाँ पे तीन तरीके के लिस्ट बनाई गई। तीन तरीके की जो लिस्ट है उस पर हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। ये लेजिस्लेटिव जो सिस्टम होता है, अब ये लेजिस्लेटिव सिस्टम को हम लोग समझ लेते हैं कि हमारे यहां पे इंडिया में थ्री ऑर्गन्स होते हैं। कितने ऑर्गन्स होते हैं भाई? थ्री ऑर्गन्स। थ्री ऑर्गन्स में सबसे पहला जो ऑर्गन होता है उसको हम लोग बोलते हैं लेजिस्लेटिव, या हम लोग इसको बोल सकते हैं लेजिस्लेचर। दूसरा जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं एग्जीक्यूटिव, और जो तीसरा होता है उसको हम लोग बोलते हैं जुडिशरी। ठीक है भाई, चलिए अब याद रखिएगा, एग्जाम्पल के थ्रू अपन लोग इसको समझ लेते हैं। लेजिस्लेचर या लेजिस्लेटिव वो बॉडी जो मेनली रूल बनाने का काम करती है या लॉ मेकिंग बॉडी को हम लोग लेते हैं लेजिस्लेचर में। ठीक है, दूसरा एग्जीक्यूटिव क्या करता है, रूल्स को इंप्लीमेंट करने का काम करता है। और जो जुडिशियरी है वो वॉचडॉग की तरह काम करता है, वो देखता है कि काम सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और ये हमारे यहाँ जो काम चलता है उसको हम लोग कोर्ट्स के थ्रू क्या करते हैं, वॉचडॉग की तरह इंप्लीमेंट करते हैं। अब सर यहाँ पे आपने कहा कि ये तीन तरीके की लिस्ट बताइए। चलिए तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, जो तीन तरीके की लिस्ट होती है वो आती है लेजिस्लेटिव में, और ध्यान से सुनिएगा, आर्टिकल नंबर 246 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये एग्जाम में याद रखिएगा। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंथ स्केड्यूल में इन लिस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, जिसमें कहा गया कि जो यूनियन लिस्ट है सर उसमें यहां पे 97 सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें किसी का कोई इंटरफियरेंस नहीं होगा। दूसरा जो है सर वो है स्टेट लिस्ट, जिसमें कि 66 सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई इंटरफियरेंस नहीं होगा। तीसरी जो है उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्करेंट लिस्ट, जिसमें कि 47 सब्जेक्ट्स रखे गए हैं, जिसमें कि दोनों मिलके काम करेंगे। कौन कौन सर? तो यहाँ पे यूनियन गवर्नमेंट और state government, state government, union government और स्टेट गवर्नमेंट, मतलब यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट जो सारे काम हो रहा है यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू, ये दोनों जब काम करे किसी चीज पे तो उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट। क्या बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे? Concurrent list. इसके अलावा भी अगर कोई काम बच जाता है तो उसको हम लोग यहाँ पे कंसीडर करते हैं रेसिड्यूरी लिस्ट में। चलिए तो यहां पे हमें ये समझ में आ गया सर, आर्टिकल नंबर 246 में कहा गया है सेवन स्केड्यूल में कि यूनियन लिस्ट में 77 सब्जेक्ट होंगे, स्टेट लिस्ट में 66 सब्जेक्ट होंगे और कॉन्करेंट लिस्ट में 47 सब्जेक्ट होंगे। अगर कुछ बच गया तो वो किसमें चला जाएगा? तो वो सर यहां पे रेसिड्यूरी लिस्ट में चला जाएगा। ठीक बात है, यहां पे कोई डाउट है क्या? एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये डेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए यहां तक क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहां पे आ, वो सारे रूल जो कि कंट्री के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके बिना कंट्री जो है वो चल ही नहीं सकती, प्रॉब्लम बहुत सारी फेस करनी पड़ेगी, वो सारी काम जो है वो यूनियन लिस्ट में दिए जाते हैं। मतलब कंट्री के economical system, administrative system, political system, सबके लिए जो जरूरी है उसको हम लोग कंसीडर करते हैं यूनियन लिस्ट में, जितने, जिसमें at the making of the constitution में 97 सब्जेक्ट डाले गए। कितने डाले गए भैया? 97 सब्जेक्ट। चलिए समझते हैं एक को। This list contains subject of the national importance. ये बात याद रखिएगा, यूनियन लिस्ट में वो सारे सब्जेक्ट डाले जाते हैं जो कि नेशनल इंपॉर्टेंस के होते हैं। फॉर एग्जांपल यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो यहां पे लॉ मेकिंग का भी काम करेगी। इसमें some of these are defence, foreign affairs, banking, currency, ये सारी की सारी चीजें जो है यहां पे किसके थ्रू चलेगा भाई? तो वो चलेगा यहां पे यूनियन लिस्ट में। चलिए अब हम लोग अगर बात करते हैं यहां पे डिफेंस की, तो डिफेंस को हम लोगों ने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। यहां पे आर्मी, नेवी और तीसरा हो गया यहां पे एयरफोर्स। ठीक है, इन तीनों को कंट्रोल करने वाला होता है सीडीएस। सर ये सीडीएस क्या है? इसको बोलते हैं हम लोग कंबाइंड डिफेंस स्टाफ। ठीक है, अब ये कंबाइंड डिफेंस स्टाफ किसको जाके रिपोर्ट करेगा? तो सर ये प्रेसिडेंट को जाके रिपोर्ट करेगा। किसको रिपोर्ट करेगा सर? यहां पे ये प्रेसिडेंट को जाके रिपोर्ट करेगा। ठीक है भाई, अगर हम लोग यहां पे दूसरी बात करते हैं बैंकिंग की, ठीक है, तो आरबीआई की शेड्यूल बी को जो फॉलो करेगा वही आगे चल के कमर्शियल बैंक बन पाएगा। ठीक है भाई, अब ये कमर्शियल बैंक क्यों है? क्यों? क्योंकि ये फ्री में काम करता ही नहीं है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहां पे कमर्शियल बैंक की। तो 1969 में हमारे यहां और 1980 में हमारे यहां पहले 14 नेशनलाइज बैंक हुए, इनका नेशनलाइजेशन हुआ। फिर यहां पे 6 और बैंकों का नेशनलाइजेशन होता है। तो टोटल मिला के कितने हो गए दोस्तों यहां पे 20। अब इसमें से 20 में से एक बैंक की मर्जिंग हो जाती है तो हमारे पास बचते हैं 19 नेशनलाइज्ड बैंक। ठीक है, यहां तक है क्लियर है। अब 19 नेशनलाइज्ड बैंक में अगर मैं प्लस करूं यहां पे तो एसबीआई और उसके एसोसिएट्स मिला के 6 बैंक हो जाते हैं। ठीक है, अब 19 प्लस 6 कर देते हैं तो ये हो जाता है 25, प्लस इसमें एक और बैंक जोड़ दिया जाता है आईडीबीआई। ठीक है, तो 1980 में टोटल मिला के हमारे पास 26 नेशनलाइज्ड बैंक थे।
तो एग्जाम में ये डेटा पूछा जाएगा कि 26 नेशनलाइज्ड बैंक कब थे, तो वो 26 नेशनलाइज्ड बैंक जो थे वो हमारे पास कब थे सर, यहाँ पे 1980 में। तो ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। चलिए, तो ये फॉरेन अफेयर्स को संभालने का काम कौन करता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एमएचए बोलते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है ना। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो है इसको संभालने का काम करती है, ठीक है भाई। चलिए, डिफेंस स्टाफ में अगर हम लोग बात करें तो हम लोगों ने डीआरडीओ सुन रखा है, defence research and development organisation, ठीक है। तो यहां पे तो इस तरीके से ये सारे सिस्टम के लिए रूल्स बनाने का काम जो है और कंट्री के लिए ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इनको किसमें कंसीडर किया जाता है दोस्तों, तो यूनियन लिस्ट में। कितने सब्जेक्ट डाले गए सर, तो 97 सब्जेक्ट डाले गए कॉन्स्टिट्यूशन के फॉर्मेशन में। यहां तक के कॉन्सेप्ट क्लियर है, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग यहां पे। चलिए ध्यान से सुनिएगा भाई, आगे हम लोग बढ़ रहे हैं सर। यूनियन लिस्ट के बाद हम लोग नेक्स्ट लिस्ट पे आते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे स्टेट लिस्ट। अब ये स्टेट लिस्ट का मतलब होता है कि ये अपने जुरिडिक्शन एरिया में काम करेगा और इसमें जो है सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरफियर नहीं कर सकता, ठीक है भाई। सेंट्रल गवर्नमेंट को इंटरफियर नहीं करवाएंगे, कोई बात नहीं। बोलता है this list include subject to the state and the local importance. वो सारी चीजें जो स्टेट और लोकल इंपॉर्टेंस होती है, लोकली इंपॉर्टेंट है, उन सबको यहां पे किसमें कंसीडर करना है हम लोगों को यहाँ पे, तो वो लोकल इंपॉर्टेंस के चीजों को, जैसे कि for example agriculture, irrigation, trade, policy, ये सारी चीजों को हम लोग किसमें कंसीडर करेंगे सर, तो इसको कंसीडर करेंगे हम लोग यहां पे मेनली स्टेट लिस्ट में। तो अभी हमें ये स्टेट लिस्ट जो है उसको समझना है। At the framing of the constitution, at the making of the constitution, यहां पे अगर हम लोग बात करें तो ये जो स्टेट लिस्ट है इसमें नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स जो थे, जो हम लोग बोलते हैं भाई यहाँ पे, वो नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स थे यहाँ पे सर 66, ठीक है, जिसमें से कुछ सब्जेक्ट्स की यहाँ पे बात करी गई है, जैसे कि फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर। तो हमें यह पता है कि at the time of the constitution, ठीक है, मेकिंग, अब हम लोग बात करें यहाँ पे 1947 में लगभग कहा जाता है 1947 से अगर हम लोग बात करें टू 1950, तो लगभग 75% जो लोग हैं वो या तो एग्री, एग्रीकल्चर या तो एलाइड सेक्टर्स पे ही डिपेंडेंट है। इसीलिए इंडिया की जो इकोनॉमी थी उसको हम लोग यहाँ पे एग्रेरियन इकोनॉमी कहते थे। I repeat, इसीलिए इंडिया की जो इकोनॉमी है उसको यहाँ पे एग्रेरियन इकोनॉमी कहते थे, ठीक है। इरिगेशन किसके थ्रू होगी सर, तो इरिगेशन होगी सर यहाँ पे कैनाल्स के थ्रू। अब ये कैनाल्स के लिए क्या करना पड़ेगा सर, आपको यहाँ पे डैम बनाना पड़ेगा, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे ट्रेड एंड पॉलिस, ठीक है। अब ट्रेड का मतलब क्या हुआ सर, यहाँ पे ट्रेड का मतलब होता है exchange of goods and services.
अब यहाँ पे exchange of goods and services करोगे आप तो आपको क्या करना पड़ेगा सर, यहाँ पे कस्टम ड्यूटीज जो है वो रिलैक्स करनी पड़ेगी थोड़ी सी, ठीक है, तभी जाके आपके क्या हो जाएगा, हो पाएगा ट्रेड, और ये यहाँ पे सिस्टम जो है exchange of goods and services का बढ़ पाएगा। पुलिस का के लिए जरूरी है तो सर यहाँ पे लोगों को कंट्रोल करने के लिए पुलिस की आवश्यकता पड़ती है। State government forms laws on these subject, ऐसे 66 सब्जेक्ट है, जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो 66 सब्जेक्ट पे पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने का काम किसका था सर, तो वो यहाँ पे था हमारी स्टेट गवर्नमेंट का। आगे हम लोग बढ़ते हैं थर्ड लिस्ट पे आते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट। अब कॉन्करेंट लिस्ट में उस समय पे डाले गए भैया 47 सब्जेक्ट्स, ठीक है भाई। अब कॉन्करेंट लिस्ट वो जिसपे central government plus state government दोनों मिलके काम करती है, उसको हम लोग बोलते हैं यहां पे कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। Subject related to the interest of both the central and the state government are included in this list. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के कॉम्बिनेशन वाले जो सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें दोनों का ही इंटरेस्ट होगा उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट। क्या बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे? कॉन्करेंट लिस्ट। चलिए जैसे कि यहाँ पे बात करें हम लोग यहाँ पे फॉरेस्ट की, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, फॉरेस्ट के लिए मैं कुछ यहाँ पे एक्ट बता दे रहा हूं, ठीक है। पहली बार इंडिया में जो फॉरेस्ट एक्ट बनाया गया, या हम लोग कह सकते हैं यहां पे फॉरेस्ट पॉलिसी बनाई गई, तो वो बनाई गई थी 1894 में। इसको, इसके बाद इंडिपेंडेंस के बाद 1952 में बनी हमारे यहां इंडियन फॉरेस्ट पॉलिसी, जिसमें मेन फोकस किया गया कि हमारे यहाँ 33% फॉरेस्ट तो होना ही चाहिए। इसके बाद फिर अमेंडमेंट होता है और तीसरी जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी बनती है इंडिया की, वो बनती है दोस्तों यहाँ पे 1988 में। तो अभी हमारे यहाँ जो पॉलिसी चल रही है वो चल रही है दोस्तों कब की, 1988 की। दूसरा अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे एजुकेशन की, चलिए एजुकेशन को समझ लेते हैं। तो एजुकेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। इसमें हम लोग सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशन में लिटरेसी रेट की। तो यहाँ पे जब हम लोग लिटरेसी रेट की बात करते हैं तो ये समझ में आ जाना चाहिए कि कोई ऐसा बच्चा जो 0 टू 7 या 7 प्लस का है, जिसको किसी एक लैंग्वेज में पढ़ना लिखना या बोलना आता है, उसको हम लोग यहाँ पे लिटरेट मानते हैं। क्या मानते हैं दोस्तों? लिटरेट। गवर्नमेंट ने इसके लिए क्या करा भैया, तो गवर्नमेंट ने एजुकेशन के लिए आपका एक राइट ही बना दिया, जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे right to education. Right to education बनाया गया एक्ट 2002 में और इसको इंप्लीमेंट कर दिया जाता है 1 अप्रैल 2009 से, जिसमें कहा गया कि 6 टू 14 इयर्स के जो भी बच्चे होंगे उन सबको एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है भाई, यहाँ तक के कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एलिमेंट्री एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। ओके, चौथा, अब यहाँ पे बच्चे आ रहे हैं मगर ड्रॉप आउट रेट कंटिन्यूअसली बढ़ रहा था, तो गवर्नमेंट ने बोला क्या करें, तो हम लोग इनके लिए न्यूट्रिशियस फूड की भी जुगाड़ कर देते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे mid day meal. Mid day meal को स्टार्ट करने वाले साउथ इंडिया के के कामराज थे। ठीक है भाई, तो ये सारी जो बातें हैं वो किसमें आ गई भैया, यहाँ पे एजुकेशन में आ गई। अब यहाँ बात करते हैं यहाँ ट्रेड यूनियंस की, तो ट्रेड यूनियंस या ट्रेड यूनियन के जो लीडर बनाए जाते हैं वो इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि जो भी यहाँ पे फैक्ट्रीज होती है, कंपनीज होती है, इंडस्ट्रीज होती है, वो जो प्रॉब्लम होती है वो लोगों तक के कैसे पहुंचाई जाए, तो वो ट्रेड यूनियंस के थ्रू बनाई जाती है। बिल्कुल सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पे जो भी प्रोटेस्ट हो वो पीसफुल होना चाहिए, नॉन वायलेंस के थ्रू होना चाहिए यहाँ पे। चलिए आगे बात करते हैं। In case of conflict between the wing of the government, the law made by the union government are deemed as final. अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो इसमें कंसीडर किया जाता है हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल को। अब इसमें एक चीज जो है वो मैरिज, तो हमारे यहाँ जो मैरिज होती है वो हिंदू लॉ के हिसाब से होती है मैरिज, और ये जो मैरिज का जो सब्जेक्ट है वो मेनली लिया जाता है कहां पे, कॉन्करेंट लिस्ट में। ठीक है भाई, चलिए इसके अलावा मैं चाहूं तो इलेक्ट्रिसिटी को भी इसमें कंसीडर कर सकता हूं भाई। ठीक है, चलिए यहां तक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि कॉन्करेंट लिस्ट में आने वाले सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, तो याद रखना है आपको यहां पे फॉरेस्ट, एजुकेशन, ट्रेड यूनियन और यहां पे मैरिज जो है वो चारों किसमें लिए जाएंगे, यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट में लिए जाएंगे। फ्रेमिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तब कितने सब्जेक्ट थे, तो सर ये 47 सब्जेक्ट हुआ करते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Subject which do not fall in the above list are known as residuary subject. जो यूनियन लिस्ट में नहीं आया, जो स्टेट लिस्ट में नहीं आया, जो कॉन्करेंट लिस्ट में नहीं आया, वो कहां आएगा? वो आएगा सर यहां पे रेसिड्यूरी सब्जेक्ट। क्या आएगा? रेसिड्यूरी लिस्ट या रेसिड्यूरी सब्जेक्ट में। And fall within the jurisdiction of the union government. मगर रेसिड्यूरी लिस्ट भी किसका पार्ट है? तो वो यूनियन गवर्नमेंट का पार्ट है। In India all state government do not enjoy equal powers. हमें यह भी याद रखना है कि जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट है उन सब के साथ पावर जो है वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने कहा जो मेजॉरिटी गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट होगी वो ही अपने स्टेट गवर्नमेंट के जो सेम पॉलिटिकल पार्टी के होंगे उनका ज्यादा सपोर्ट करेंगे। For example the state of Jammu and Kashmir enjoy a comparative autonomous status as it has its own constitution. अगर हम लोग बात करें यहां पे जम्मू एंड कश्मीर की, तो ये जम्मू एंड कश्मीर जो है इसका खुद का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्या बना हुआ है, तो आर्टिकल नंबर 370 के अंडर में बना हुआ है। यहां पे 35 ए के अंडर प्रोटेक्शन है सारे लोगों को। तो जम्मू एंड कश्मीर का खुद का क्या है, ऑटोनॉमस स्टेटस है, ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशन है, तो इसके पास पावर जो है वो ज्यादा होगी। आगे बढ़ते हैं, some states have little power such as the Lakshadweep, Daman and Diu. तो लक्षद्वीप और दमन एंड दीव के पास जो है वो पावर बहुत ही कम होगी यूनियन टेरिटरीज के पास। These are known as the union territory, इसीलिए इसको कहा जाता है union territory. The union government has greater power over these territories. तो यूनियन गवर्नमेंट के पास ज्यादा पावर रहती है किसकी, यूनियन टेरिटरीज की। अब चलिए मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। अगर हम लोग बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की, तो ये जो यूनियन टेरिटरीज है ये कंट्रोल्ड होती है किसके थ्रू, तो सेंट्रल या यूनियन गवर्नमेंट के थ्रू। ठीक बात है। चलिए अब हमारे पास टोटल अभी यूनियन टेरिटरी कितनी है सर, तो ये आठ यूनियन टेरिटरीज है। ठीक है भाई, कितनी है सर, एट। एट क्या है हमारे पास, यूटीज है। चलिए अब इसको कंट्रोल करने वाले कौन है, तो याद रखिएगा यहां पे हमारे पास तीन यूटी जो है वो पार्शियल स्टेटहुड में आती है। ठीक है, अब यहां पे पार्शियल स्टेटहुड में तीन जो आती है उसका नाम है जम्मू एंड कश्मीर, दूसरा है दिल्ली और तीसरा जो है उसको हम लोग बोलते हैं पुडुचेरी। ठीक है भाई, तो इन तीनों में सीएम प्लस लेफ्टिनेंट गवर्नर दोनों होते हैं, ये एग्जाम में याद रखिएगा। बाकी सारी जो बची पांच यूनियन टेरिटरीज वहां पे एम्बेसडर होते हैं। ये जो एम्बेसडर होते हैं ये कौन अपॉइंट करता है सर, तो ये प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, जो कि डायरेक्टली प्रेसिडेंट को ही क्या करते हैं, रिपोर्ट भी करते हैं। तो ये समझ में आ गया सर कि कुछ स्टेट्स के पास पावर ज्यादा है, कुछ स्टेट्स के पावर पास कम है, और यहाँ पे जो यूनियन टेरिटरी है ये हमारे पास टोटल मिला के आठ है, जिसमें से तीन यूनियन टेरिटरी को पार्शियल स्टेटहुड मिला हुआ है, जहां पे चीफ मिनिस्टर भी होता है और लेफ्टिनेंट गवर्नर भी होता है। ठीक है भाई, मतलब यहाँ पे इलेक्शन भी होते हैं। और बाकी जो पांच यूनियन टेरिटरी बची उसको कंट्रोल करने का काम जो है वो कौन करता है दोस्तों, यहाँ पे एम्बेसडर करता है। कौन करता है, एम्बेसडर करता है। अब ये समझ में आ गया सर हमें कि जम्मू एंड कश्मीर जो है वो अभी फ्री हो चुका है, वो एक इंडिपेंडेंट एरिया बन चुका है। तो अब यहां पे जैसे बाकी स्टेट्स के पास पावर होती है वैसे ही जम्मू एंड कश्मीर की भी पावर रही जाएगी, हो जाएगी। ठीक है ना भाई, चलिए आगे बात करते हैं। प्रैक्टिस ऑफ federalism, किस तरीके से federalism को यहां पे ऑप्ट किया जाता है। In India federalism has become successful because of following reasons. India में federalism सक्सेसफुल हुआ कैसे, ध्यान से समझते हैं। After the independence of India in 1947, यहां पे इंडिपेंडेंट इंडिया की हम लोग बात कर रहे हैं। Many states were created based on languages. अब हम लोगों को यह पता है कि बहुत सारे स्टेट जो है वो लैंग्वेजेस के बेसिस पे बनाए गए, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो स्टेट लैंग्वेज के बेसिस पे बनाया गया वो बनाया गया भाई यहां पे आंध्र प्रदेश। कब बनाया गया सर? तो ये फर्स्ट मई 1953 को बनाया गया। दूसरी बात, इसके बाद स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बनाया गया। कब बनाया गया सर? 1956 में। और इसके अकॉर्डिंग स्टेट्स को लैंग्वेज के बेसिस पे धीरे धीरे करके डिस्ट्रीब्यूट किया। तो आज हमारे पास जो है टोटल मिला के 28 स्टेट्स है। Okay, which were spoken by the people such as the Maharashtra, Punjab and the West Bengal. तो अलग-अलग लैंग्वेजेस के बेसिस पे अलग-अलग क्या बना दिए गए, स्टेट्स बना दिए गए। Some states were created because of their unique geographical position. कुछ स्टेट्स को तो उनकी ज्योग्राफिकल पोजीशन के हिसाब से ही बना दिया गया, या तो उनके कल्चर के हिसाब से बना दिया गया, या तो एथनिक आइडेंटिटीज के हिसाब से बना दिया गया, जैसे उत्तराखंड, जैसे नागालैंड, जैसे झारखंड। तो ये उनकी एथनिक एक्टिविटीज या एथनिक आइडेंटिटीज या कल्चरल या तो ज्योग्राफिकल पोजीशन के हिसाब से ये स्टेट्स को बनाया गया। ठीक है भाई, तो ये कंटेंट हमें याद करना है। आगे बढ़ते हैं, लैंग्वेज पॉलिसी की हम लोग बात करते हैं यहाँ पे। After independence there was a great deal of confusion as to which language should be official language. हमारे पास कंफ्यूजन थी कि भैया कौन सी लैंग्वेज को क्या करना है, हमारे यहाँ ऑफिशियल लैंग्वेज बनाना है। क्यों? क्योंकि इंडिया जो है वो डाइवर्सिफाइड है, बहुत ज्यादा डाइवर्स है। तो एक लैंग्वेज को अगर हम लोग ऑफिशियल बना देते हैं तो बाकी सब लैंग्वेजेस का क्या होगा। आगे बोलता है यहाँ पे, while Hindi speaking states wanted Hindi to be declared as the national language. Hindi speaking states मतलब नदर्न इंडिया लगभग लगभग ये चाहता था कि जो हिंदी है उसको हम लोग यहाँ पे नेशनल लैंग्वेज बना दे। Many non speaking states wanted English to remain as the official language. तो जो नॉन स्पीकिंग कौन से थे भाई लैंग्वेज के, हिंदी नॉन स्पीकिंग स्टेट्स थे, उनने बोला कि नहीं हिंदी को नहीं ऑफिशियल लैंग्वेज बनाओ, इंग्लिश को बना दो। तो ये जो डिस्प्यूट है वो कहाँ क्रिएट हुआ होगा सर? तो ये इंडिया के नॉर्थ पार्ट और ये साउथ पार्ट में क्रिएट हुआ होगा भाई। ओके चलिए, तो अभी इंग्लिश को एज अ कम्युनिकेशन लैंग्वेज हर 15 इयर्स में एक्सटेंशन मिल रहा है भाई। ठीक है, इंग्लिश कम्युनिकेशन के लिए हमारे यहाँ यूज होती है। और हमारे यहाँ देखा जाए तो आज टोटल 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस है और लगभग लगभग 2600 हमारे यहाँ डायलेक्ट्स यूज होते हैं। ठीक है भाई, रीजन वाइज जो बोलियाँ होती है उसको हम लोग यहाँ पे डायलेक्ट्स कहते हैं। ठीक है, अब बोलता है the leader of our country adopted a very cautious attitude while forming the language policy. Hindi Which was spoken by about 40% of our population. जो हिंदी है वो हमारे यहाँ के 40% लोग, 40% लोग जो है वो बोलते हैं। Was declared as the official language. 40% बोलने के कारण इसको क्या बना दिया गया? Official language. Many languages were also recognized as scheduled languages by the constitution. Apart from the Hindi there are 21 scheduled languages. तो हमारे यहाँ टोटल आज लैंग्वेजेस कितनी है दोस्तों? यहाँ पे 22 लैंग्वेजेस है, ठीक है। और उसमें एक और लैंग्वेज है भाई हमारे पास जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है हिंदी। क्या है? हिंदी। क्योंकि 40% लोग जो है वो क्या बोलते थे इंडिया में? हिंदी बोलते थे, इसीलिए उसको क्या बना दिया गया? Official language. बट इंग्लिश को हर 15 साल का क्या मिल रहा है? एक्सटेंशन मिल रहा है। तो जितने भी सरकारी पेपर लॉन्च होते हैं वो हिंदी में होते हैं, उसके बाद इसका ट्रांसलेशन जो है वो इंग्लिश में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Candidates appearing for any central exam may opt to write exam in any one of these scheduled languages. Sir कितने लैंग्वेजेस में एग्जाम होने वाले हैं? तो ये होने वाले हैं दोस्तों 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस में, ठीक है। States have their own official languages. State की खुद की एक ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो सकती है। And all government work is done in the official language of the concerned state. तो जो ऑफिशियल लैंग्वेज होगी उस पर्टिकुलर कंसर्न्ड स्टेट की उसी इसमें काम होगा। जैसे नागालैंड की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो उन लोगों ने बना के रखी है इंग्लिश, तो वहां पे काम किसमें होता है दोस्तों? इंग्लिश में होता है। Such kind of arrangement has helped in preserving the culture. यही कुछ अरेंजमेंट है जिसके कारण इंडिया एक फेडरल कंट्री बना हुआ है और यूनाइट करके रखा हुआ है सारी चीजों को। The culture of many linguistic group and has maintained the diversity of a country. इसीलिए हमारी कंट्री की जो डाइवर्सिटी है उसको आज मेंटेन यहां पे किया जा पा रहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहां पे सेंटर और स्टेट का कैसा रिलेशन होगा फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। After independence there were only few parties which formed government at the central and the state level. But problem यह है कि भाई इलेक्शन के बाद सेंट्रल लेवल पे जो गवर्नमेंट बन रही है और स्टेट लेवल पे जो गवर्नमेंट बन रही है जनरली सेम नहीं थी। हम लोग अगर बात करें यहाँ पे 1885 के बाद से तो बहुत सारे समय जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस की मेजॉरिटी रही, कंटिन्यूअसली इंडियन नेशनल कांग्रेस ही जीतती रही। इलेक्शन हमारे यहाँ स्टार्ट हुए, उसके बाद से कंटिन्यूअसली कांग्रेस ने राज किया, ठीक है। पहली नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट जो बनी वो बनी 1977 से लेकर 78 से लेकर 79, वो थी यहाँ पे Janata party government. Janata party government led by Morarji Desai, ठीक है भाई। तो एक तरफा राज हुआ करता था उस समय पे कांग्रेस का। अब यहां पे सारे स्टेट्स में कांग्रेस, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कांग्रेस की, ठीक है भाई।
आगे बोलता है when rival parties form the government at the state level, the central government try to misuse its power by dismissing the state government. कोशिश करती है सेंट्रल गवर्नमेंट की यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट हो ही ना दूसरी पार्टी की, क्यों? क्योंकि अपोजिशन ज्यादा होगा तो वो जो काम करना चाहते हैं वो नहीं हो पाएगा। This weakened the federal spirit of our constitution. कहीं ना कहीं इसके कारण आपका जो फेडरल सिस्टम है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन में यूनिटी की बात हो रही है, ये कहीं ना कहीं वीक होता है। तो ये सेंट्रल स्टेट रिलेशन में ये नेगेटिव पॉइंट होता है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट में पार्टी अगर बीजेपी है और स्टेट गवर्नमेंट में पार्टी जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स तो होगी ही होगी। However the condition improved after 1990, but धीरे धीरे करके 1990 के बाद ये कंडीशन इंप्रूव हुई। कैसे? When many regional parties emerge in different state, हर जगह धीरे धीरे करके छोटी छोटी रीजनल पार्टीज जो है वो यहां पे बनना शुरू होती है। तो हमें ये पता चल गया सर कि यहां पे पार्टी जो है वो बहुत सारी टाइप की होती है। एक तो होती है नेशनल लेवल पे, दूसरी होती है स्टेट लेवल पे, और तीसरी जो है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे रीजनल पार्टीज। क्या बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे? रीजनल पार्टीज। ओके, चलिए, तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है भाई, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके, आगे बढ़ेंगे हम लोग इसी के साथ। अब यहां पे सेंट्रल स्टेट के रिलेशन में और क्या बातें आती है। This also mark the beginning of the coalition government. 1990s के बाद से ही यहां पे कोएलिशन गवर्नमेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं मिलीजुली सरकार, जब किसी एक पार्टी के मेजॉरिटी नहीं आती तो दूसरी पार्टी के साथ मिलकर जब सरकार बनाती है उसको बोलते हैं हम लोग यहां पे कोएलिशन गवर्नमेंट या मिलीजुली सरकार। ठीक है, Two or more parties form the government at the center in the absence of clear majority. जब क्लियर मेजॉरिटी ना दिखे तब यहां पे कोएलिशन गवर्नमेंट बनती है। बट एक बात मेरी याद रखिएगा दोस्तों, यहां पे यहां पे पार्टी जीतती है, पर्सन नहीं जीतता है। Okay, this led to a new era of power sharing and respecting the independent working of the state government. अब यहां पे स्टेट गवर्नमेंट की जो वर्किंग है वो बहुत इंडिपेंडेंट हो गई है और सेंट्रल गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा इंटरफियरेंस स्टेट गवर्नमेंट में नहीं होता। Thus the principle of sharing power has become more effective today. इसीलिए बोला जाता है कि शेयरिंग ऑफ पावर जो है वो या पावर शेयरिंग जो है वो बहुत इफेक्टिवली ग्राउंड लेवल तक के हमें देखने को मिल रहा है। Then it was in the earlier year after the independence, मगर इंडिपेंडेंस के कुछ सालों तक के, मतलब 1947 से 1990 तक के ये सारे सिस्टम तो एब्सेंट थे। अब हम लोग बात करते हैं डिसेंट्रलाइजेशन की, मतलब पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हमारे यहां हो जाता है। बिल्कुल सर, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि हमारे यहां तीन ऑर्गन्स है, पहला लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। हमारे यहां लिस्ट कौन कौन सी है sir? Union list, state list और कॉन्करेंट लिस्ट। इसके अलावा रेसिडुअरी लिस्ट भी है।
तो क्या यहाँ पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा? बिल्कुल होगा पावर का डिस्ट्रीब्यूशन। चलिए समझते हैं। हमें यह भी पता है कि सर हमारी जो गवर्नमेंट है वो यूनियन गवर्नमेंट होती है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट होती है, उसके बाद लोकल सेल्फ गवर्नमेंट होती है, जिसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और दूसरा होगा हमारे यहाँ पे पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। तो इस तरीके से जब डिस्ट्रीब्यूशन हर जगह पे दिख रहा है, मतलब कि पावर को बांटा गया तभी तो डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे बोलता है कि पावर को बांटना, अलग-अलग को दे देना कहलाता है डिसेंट्रलाइजेशन। क्या कहलाता है दोस्तों? Decentralisation. Apart from the central and the state government, when the powers are also given to the local bodies. अभी तक के हम लोगों को पावर जो दी थी वो दी थी यूनियन गवर्नमेंट को, दूसरा दी थी स्टेट गवर्नमेंट को, बट इसको तो हम लोग भूल ही गए थे, बट आज इसको भी पावर मिल रही है यहाँ पे, such as municipal corporation और panchayat. It is called decentralization. जब थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को भी पावर मिलने लग जाए तो इसको बोलेंगे हम लोग डिसेंट्रलाइजेशन। क्या बोलेंगे दोस्तों यहाँ पे? Decentralisation. Decentralization of power is important because certain problems of the people can be effectively solved by the local bodies. बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो रूट लेवल पे ही सॉल्व हो सकती है, वो हायर लेवल पे सॉल्व नहीं हो सकती, इसीलिए लोकल बॉडीज को पावर देना यहां पे जरूरी है। चलिए ध्यान से समझते हैं। Decentralization of power is important because then certain problems of the people can effectively solved by the local bodies, as the latter has better idea of problems which are faced by people at the local level. बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो हमें लोकल लेवल पे होती है और उसका सॉल्यूशन भी लोकल बॉडीज, अर्बन या तो रूरल एरिया वाले ही निकाल सकते हैं। In 1992 the constitution was amended to make the local government. 1992 के बाद कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होता है और यहाँ पे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस किया जाता है। मोर पावरफुल एंड रिस्पॉन्सिबल। अब यहां पे उनको पावरफुल भी बनाया गया और रिस्पॉन्सिबल भी बनाया गया। सिर्फ पावर दे देंगे तो काम नहीं चलेगा, है ना। ठीक है, आगे बात करते हैं क्या क्या इनको पावर्स दिए गए भाई। It is obligatory to hold election for choosing members of the local government institution. अब यहां पे भी डायरेक्ट इलेक्शन होगा और लगभग लगभग हर पांच साल में होगा और कहा गया कि हर साल में लगभग दो मीटिंग तो आप कर ही ले कम से कम। Seats are reserve for the people belonging to the scheduled caste and the scheduled tribe. तो यहाँ पे सीट्स को भी क्या कर दिया गया, रिजर्व कर दिया गया, ताकि क्या हो कि जो लोअर क्लास है उनके साथ क्या ना हो भाई, डिस्क्रिमिनेशन ना हो। इसीलिए रिजर्वेशन की बात करी scheduled caste and scheduled tribe की and other backward classes in local bodies. अब यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि वन थर्ड सीट्स मतलब 33% seats are reserve for the womens, ये बहुत अच्छी बात है। State election commission was constituted in the states और इन इलेक्शन को कंडक्ट करवाने की जिम्मेदारी किसकी होती है सर? स्टेट इलेक्शन कमिश्नर की। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का लेना देना लोकसभा इलेक्शन तक के रहता है, लोकल बॉडीज के इलेक्शन करवाने का काम स्टेट इलेक्शन कमिश्नर का होता है। इतनी याद रखना है हम लोगों को बात। It is mandatory for the state government to share powers and revenue with the local bodies. अब यहां मैंडेटरी है कि स्टेट गवर्नमेंट के साथ ये लोग क्या करें, जो भी यहाँ पे शेयर करने वाली चीजें हैं, मतलब जो टैक्स है, रेवेन्यूज है, वो भी क्या करे जाए करेंगे ये लोग, शेयर करेंगे। किसके साथ शेयर करेंगे सर? तो ये शेयर करेंगे स्टेट गवर्नमेंट के साथ। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। 1992 में एक अच्छा बड़ा चेंज आया इंडिया में, जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे लोकल बॉडी, जिसमें हम लोग पंचायत और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात कर रहे थे। अब हम लोग आते हैं रूरल एरिया में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की बात करेंगे। Local bodies and villages are known as Panchayati Raj. तो लोकल बॉडी जो विलेजेस मतलब रूरल एरिया में उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे Panchayati Raj institutions. Each village or a group of villages in some states has a gram panchayat. या तो एक विलेज में या तो या तो ग्रुप ऑफ विलेजेस को मिला के हम लोग बोलते हैं यहाँ पे ग्राम पंचायत। क्या बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे? Gram panchayat. This is a council consisting of several ward members. अब ये जो ग्राम पंचायत है वो बहुत सारे लोगों का ग्रुप होता है। ध्यान से समझिएगा, मैंने कहा पंचायती राज जो होता है वो बहुत सारे मेंबर्स का कॉम्बिनेशन होता है। नंबर टू, इसमें बहुत सारे कौन से मेंबर होते हैं सर? तो यहां पे वार्ड मेंबर्स होते हैं। ठीक है भाई। नंबर थ्री हम लोग आते हैं, this council consist of several ward members often called as the panch. तो इसीलिए इनको क्या कहना है हमें यहां पे? पंच कहना है। क्या कहना है दोस्तों यहां पे? पंच कहना है। चलिए ध्यान से समझते हैं। एंड अ प्रेसिडेंट और द सरपंच, या तो इसको प्रेसिडेंट कहेंगे या तो हम लोग इसको सरपंच बोलेंगे। तो वार्ड मेंबर की जो काउंसिल होती है, ग्रुप होती है, उसका जो लीडर होगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? सरपंच हो जाएगा, प्रेसिडेंट हो जाएगा, या तो ये पंच हो जाएगा। चलिए, they are directly elected by all the adult population. अब यहां पे इसकी एज जो है वो कितनी मान लेते हैं सर? 21 इयर्स मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? 21 इयर्स। अब इसमें इलेक्शन जो होगा वो होगा डायरेक्ट इलेक्शन। कैसा होगा इलेक्शन यहाँ पे? डायरेक्ट इलेक्शन होगा, ठीक है। They are directly elected by all the adult population living in the village और वार्ड। तो विलेज और वार्ड में जो लोग रह रहे हैं उन्हीं के थ्रू क्या होगा यहाँ पे? इलेक्शन होगा। Gram panchayat is the decision making body for the entire village. तो ग्राम पंचायत जो डिसीजन लेगी वो सर्वमान्य होगा, उसको माना ही जाएगा। आगे बात करते हैं, the panchayat work under the overall supervision of the Gram Sabha. But ये जो ग्राम पंचायत है ये किसके अंडर में काम करती है दोस्तों? तो ये ग्राम सभा के अंडर में काम करती है। चलिए, तो ग्राम सभा के अंडर में कौन आ गई भाई? ग्राम पंचायत आ गई। चलिए भाई, बहुत बढ़िया। The overall supervision of the Gram Sabha, all the voters in the villages are its members and it has meet at least twice or thrice in a year. कहा गया कि साल भर के अंदर दो या तीन बार मीटिंग करना जरूरी है। अप्रूव द एनुअल बजट, जिसके कारण क्या कर सकते हो आप? बजट बना सकते हो। बजट क्या होता है सर? तो रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर का जो सिस्टम बनता है उसको हम लोग यहाँ पे बजट बोलते हैं of the Gram Panchayat and to review the performance of the Gram Panchayat. तो यहाँ पे जो ये जो ग्राम पंचायत है ये किस तरीके से काम कर रही है, क्या कर रही है, ये ग्राम सभा को पता होना चाहिए। इसके लिए मीटिंग जो है वो लगभग दो या तीन बार साल के अंदर करना कंपलसरी है और मैंडेटरी है। तो एग्जाम में ये पंचायती राज जो है वो भूल मत जाना दोस्तों। ओके, चलिए एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल, अब हम लोग आ जाते हैं थोड़े अपर लेवल पे, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, हम लोगों ने अभी कहा कि यहाँ पे ग्राम पंचायत, इसके ऊपर कर दिया हम लोगों ने ग्राम सभा, ठीक है। अब हम लोग डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आ जाते हैं। At the district level many panchayat form a body known as the panchayat samiti. अब क्या बन गया यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे पंचायत समिति बन गई। क्या बन गई? पंचायत समिति। Panchayat samiti is a combination of the panchayat, ठीक है। तो बहुत सारी ग्राम पंचायत मिलकर क्या बना देगी यहाँ पे? पंचायत समिति। या तो इसको हम लोग ब्लॉक बोल सकते हैं या तो हम लोग इसको मंडल बोल सकते हैं। सर इसको थोड़ा ईजी करके बताइए तो समझ में आ जाएगा, ठीक है भैया, मैं ईजी करके थोड़ा सा बता देता हूं। तो सबसे नीचे जो है वो आप रख दो यहां पे ग्राम पंचायत को, सबसे नीचे रख दो यहां पे सर, यहां पे ग्राम पंचायत को, ठीक है। अब यहां पे ग्राम पंचायत का जो लीडर होगा उसको हम लोगों ने नाम दे दिया सर यहां पे प्रेसिडेंट, या तो नाम दे दिया सर यहां पे पंच, या तो आपने नाम दे दिया सर सरपंच, ठीक बात है, ये पावर दे दी इसको। फिर हम लोगों ने क्या बोला सर, यहां पे इनके ऊपर जो होगी, इसके नीचे जो होगी वो होगी ग्राम सभा, ठीक है। चलिए ग्राम सभा हो गया, इधर आ गए हम लोग ग्राम पंचायत पे, उसके ऊपर चले जाएंगे तो इसको हम लोग बोलते हैं सर यहाँ पे पंचायत समिति, ब्लॉक या मंडल। The member of panchayat samiti representative are elected by all the panchayat member of that area. अब ये क्या करेंगे, ये भी इलेक्शन में यहाँ पे पार्ट लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ये समझ में आ रहा है भाई कि अगर आपको ये प्रोटोकॉल याद हो गया तो आधा काम तो हो गया आपका आसान। चलिए चलिए, तो विलेज लेवल पे हो गई ग्राम पंचायत, उसके ऊपर हो गई पंचायत समिति, ठीक है, और उसके ऊपर क्या हो गई भैया यहाँ पे जिला परिषद। क्या हो जाएगी यहाँ पे? जिला परिषद। तो अभी हम लोग कहाँ पे है दोस्तों, तो ये हम लोग है अभी पंचायत समिति है। पंचायत समिति कहाँ पे है दोस्तों, तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है। किस लेवल पे है दोस्तों, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहुंच चुके हैं अभी पंचायत समिति पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में पूछा ही जाएगा। तो यहाँ पे बात करें हम लोग तो ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में कंफ्यूजन बहुत सारी होती है, बट ये जो हमारा एक प्रोटोकॉल बना हुआ है इसमें आपको सारी चीजें जो है वो लगभग लगभग क्लियर हो जाएगी दोस्तों। चलिए ध्यान से समझिएगा। तो हम लोगों ने कहा कि सबसे लोअर लेवल पे जो विलेज लेवल है उस पर हम लोगों को मिल गए क्या, यहाँ पे ग्राम पंचायत, और ग्राम पंचायत को टैकल करने वाली जो बॉडी हो गई वो हो गई यहाँ पे ग्राम सभा, ठीक है भाई। और अगर हम लोग ब्लॉक लेवल पे जाते हैं तो इसको बोलेंगे यहाँ पे पंचायत समिति। क्या बोलेंगे दोस्तों इसको? पंचायत समिति। और अगर ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चले जाएगी तो इसको क्या बोल देंगे हम लोग यहाँ पे जिला परिषद। तो यहाँ पे ऐसे याद रख सकते हैं हम लोग, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, उसके बाद पंचायत समिति और ये होगा जिला परिषद, ठीक है भाई। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ऑल द पंचायत समिति, जो भी पंचायत समिति है, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मंडल। क्या बोलते हैं, मंडल। In the district collectively constitute the जिला परिषद। अब इनको मिला के क्या बनती है दोस्तों, जिला परिषद। तो जिला परिषद क्या हो गया, सबसे टॉप पे हो गया पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में, ठीक है भाई, तो स्टार्ट करा हम लोगों ने यहाँ ग्राम पंचायत से, फिर गए ग्राम सभा पे, फिर गए पंचायत समिति पे, और फिर चले गए हम लोग किस पे, जिला परिषद पे। All members of the Zila Parishad are elected. जितने भी जिला परिषद के मेंबर्स होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे भैया, इलेक्टेड होंगे। क्या होंगे, इलेक्टेड, मतलब डायरेक्टली इलेक्टेड होंगे। आगे बात करता है MLA and members of the Lok Sabha are also members of the Zila Parishad. अब ये बात एग्जाम में याद रखनी है आप लोगों को कि जो पंचायत समिति है या जो मंडल है उनको मिला के बनता है जिला परिषद, और जिला परिषद के जो मेंबर होते हैं वो एमएलए मतलब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली तो हम लोगों ने कहा सही है, बट अगर मैं यहां लिख देता हूं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल तो ये दोस्तों ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये इनडायरेक्टली इलेक्टेड होता है, इसीलिए हम लोगों को लेना है यहाँ पे एमएलए, और यहाँ पे लोकसभा के मेंबर को मानना है यहाँ पे एमपी मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। चलिए, are also member of the Zila Parishad. तो इस तरीके से पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है वो पूरा हमें समझ में आ जाता है। तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की ऐसा देखा जाए तो शुरुआत होती है राजस्थान के नागौर से। कहां से होती है भैया? राजस्थान के नागौर से। चलिए ये बात याद रखिएगा मेरी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब अर्बन बॉडीज की बात करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं municipal corporation. Urban local bodies in small town are known as municipalities. तो अर्बन लोकल बॉडीज जो है उसको हम लोग क्या कहते हैं, म्युनिसिपालिटीज। क्या बोलते हैं, म्युनिसिपालिटीज। अब इसके फॉर्मेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये याद रखना है हम लोगों को यहां पे कि भाई ये जो बनाया जाता है ये मेनली पॉपुलेशन के बेसिस पे बनाई जाती है। ठीक है भाई, तो पॉपुलेशन ही हर चीज का बेस होगा, एग्जाम में याद रखिएगा। तो ये जो अर्बन लोकल बॉडीज है उसको कहते हैं हम लोग यहाँ पे municipalities. Large cities have municipal corporation. जो छोटी सिटी होगी उसको हम लोग म्युनिसिपालिटीज कहेंगे और जो बड़ी सिटीज होगी उसको हम लोग बोलेंगे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। ठीक है, तो म्युनिसिपालिटीज जो है वो छोटी होगी किससे, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से। Both local bodies consist of representative elected by the people. अब यहां दोनों पे ही क्या होंगे, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होंगे, मतलब डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आएंगे। The municipal corporation is the head of the municipality. ठीक है भाई, तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वो म्युनिसिपालिटी का क्या होगा, हेड होगा। While the mayor is the head of the municipal corporation. ठीक है, जो मेयर है वो यहां पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का हेड होगा और यहाँ पे जो म्युनिसिपल चेयरपर्सन है वो क्या हो गया भाई, यहाँ पे म्युनिसिपालिटीज का हेड हो गया। ओके, तो मतलब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चेयरपर्सन जो है वो छोटा हो गया और मेयर जो है दोस्तों क्या हो गया, यहाँ पे बड़ा हो गया। This new system of local government is the largest experiment in the democracy. पहली बार इतना बड़ा एक्सपेरिमेंट वर्ल्ड में किसी कंट्री ने कराया तो वो कराया है इंडिया ने। इतना ज्यादा डिसेंट्रलाइजेशन करना ये तो बहुत ही शानदार बात है दोस्तों। Anywhere in the world constitutional status for local government has helped to deepen democracy. अब यहां पे ये समझ में आ रहा है कि ग्राउंड लेवल पे डेमोक्रेसी बहुत अच्छे से काम कर रही है, तभी हमारे यहां इतने लोअर लेवल पे भी क्या हो पा रहे हैं, डायरेक्ट इलेक्शन हो पा रहे हैं। It has also increased women representation. इसके कारण क्या हो रहा है, वुमेन रिप्रेजेंटेशन भी बढ़ता चला जा रहा है। जैसे हम लोगों ने देखा था कि वन थर्ड सीट जो है वो रिजर्व कर दी थी यहाँ पे इलेक्शन में।
Voice in our democracy, तो डेमोक्रेसी में जो लोगों की वॉइस है वो यहाँ पे बहुत अच्छे से क्या हो रही है, सबके सामने आ रही है कि इलेक्शन होने से क्या फायदा होता है। हमारे लीडर जो है वो ट्रांसपेरेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पे काम करते हैं और यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो लीडर्स की यहाँ पे बढ़ जाती है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे सारी की सारी चीजें समझ में आ गई कि भाई ये federalism क्या होता है, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होती है, central government, state government, local self government क्या होती है, ये सारे कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं दोस्तों। तो बस एक बात याद रखिएगा भाई, मैं जितनी भी बातें कर रहा हूं वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 10th क्लास वाले स्टूडेंट अलर्ट हो जाइए, 2024 में 80 आउट ऑफ 80 लाना है तो एक एक वर्ड को, एक एक बात को ध्यान से सुनना पड़ेगा। मेरे साथ बनने के लिए इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, मेरे साथ बने रहिए। और इसके लिए आपको लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, 24/7 आप कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं यहाँ पे। All the very best to you all and thanks for watching.